हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, फैकल्टी का फर्स्ट राउंड का एडमिशन समाप्त हो चुका है। आप सभी लोगों को वेट है तो सेकेंड राउंड का। आप सभी लोगों के मन में बहुत सारे क्वेश्चन है सेकेंड राउंड को लेकर के सेकेंड राउंड कब से स्टार्ट होगा और सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए क्या क्या करना होगा और कौन कौन कर पाएगा, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप लोग वीडियो लास्ट तक देखना और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। जो भी इन्फॉर्मेशन होती है सारी की सारी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर देता रहता हूँ, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। सबसे पहले कि फर्स्ट राउंड तो समाप्त हो चुका है, अब सेकेंड राउंड स्टार्ट कब से होगा, ठीक है। तो सेकेंड राउंड आप लोग वन वीक मान के चलिए कि वन वीक लग जाएगा सेकेंड राउंड स्टार्ट होने में। तो जितने भी लोग सेकेंड राउंड का वेट कर रहे हैं तो वन वीक आप लोग मान लीजिए कि आपका लग जाएगा सेकेंड राउंड स्टार्ट होने में। फैकल्टी काफ़ी कोशिश की है जल्दी करने की, लेकिन मेरे हिसाब से सेकेंड राउंड तो वन वीक लग जाएगा, ठीक है। अगर होना भी होगा तो दो तीन दिन में भी आपका स्टार्ट हो सकता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन वन वीक का सबसे ज़्यादा चांसेज हैं कि आपका लगेगा। तो वन वीक तक आप लोग वेट कीजिए, तभी मान के चलिए आपका सेकंड राउंड स्टार्ट होगा। और जब भी स्टार्ट हो जाएगा मैं अपने चैनल पे वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, साथ में टेलीग्राम पर भी अपडेट कर दूंगा कि आपका सेकंड राउंड स्टार्ट हो चुका है। तो आप लोग मेरा telegram group ज्वाइन कर लीजिए, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, डिस्क्रिप्शन आप लोग चेक कर लेना। अब सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए क्या करना होगा तो मैं आपको बता दूं, जितने भी लोगों ने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किया है, ठीक है, उन्हें रजिस्ट्रेशन करना होगा कितने का, पाँच सौ रुपये का, ठीक है। जिन्होंने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किया है उन्हें भी सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए पाँच सौ का रजिस्ट्रेशन करना होगा। और जिन्होंने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया है, ठीक है, उन लोगों को पचपन सौ रुपये का रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। तो जितने लोगों ने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया था उन्हें सेकेंड राउंड में पचपन सौ का रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिन्होंने किया था उन्हें ओनली पाँच सौ का रजिस्ट्रेशन करना होगा, ठीक है। अब सेकेंड राउंड में कौन कौन पार्टिसिपेट करेगा, अगर आपने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किया है, आपको कोई भी कोर्स कॉलेज मिला है, तभी आप लोग सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। और अगर फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया है तब भी आप लोग सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं फीस को लेकर के, तो मैं आपको बता दूं यूपी के जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं सभी के सभी लगभग आपसे जो फीस मांग रहे हैं वो फोर्टी थ्री थाउजेंड आपसे मांग रहे हैं, ठीक है। कुछ ऐसे कॉलेज है जहाँ पर आपकी फ़ीस ओनली ट्वेंटी फोर थाउजेंड लग रही है, जैसे जेएसवीएम हो गया, सैफई हो गया और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो गया, इस तरीके के कॉलेज हैं जहाँ पर चौबीस हज़ार रुपये में ही आपका एडमिशन हो रहा है। बट फ्यूचर की मैं बता नहीं सकता कि फ्यूचर में कितना लेंगे, बट अभी फ़िलहाल इतना मांगा जा रहा है। इसके अलावा जो मेडिकल कॉलेज है वहाँ पर आपसे तैंतालीस हज़ार मांगा जा रहा है। जब तक आप लोग तैंतालीस हज़ार जमा नहीं करोगे तब तक आपका एडमिशन कंप्लीट नहीं हो रहा है। मतलब आप एडमिशन ले भी रहे हो चौबीस हज़ार मतलब ऑनलाइन जमा करके, फिर भी आपसे बाद में बोला जा रहा है कि आपको जमा करना होगा, ठीक है। तो आप लोग बाद में भी जमा कर सकते हो, अगर जिन लोगों ने एडमिशन ले लिया है और जिनसे बाद में मांगा गया है उन्नीस हज़ार, तो वो बाद में दे देंगे। और ऐसा नहीं कि आपका एडमिशन कैंसिल हो गया है, ऐसा नहीं, आपने एडमिशन ले लिया है, आपका एडमिशन रहेगा। अगर आपको बोला गया कि आप बाद में जमा करिए तो कोई इश्यू नहीं, आप बाद में जमा कर देना, ठीक है, आपका एडमिशन बना रहेगा। और एक चीज़, अगर आप फर्स्ट राउंड से सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आपको कोई नया कॉलेज नया कोर्स मिलता है तो जो आपने उन्नीस हज़ार पे किया है, ठीक है, ये आपको दोबारा पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यही आपका सेकंड राउंड में भी काम आएगी। अगर आपको कोई नया कोर्स और कॉलेज मिल जाएगा तो यही फीस आपकी काम आएगी। जो आपने कैश जमा किया होगा कॉलेज, उसका तो मैं नहीं बता सकता कि वो लोग आपको तुरंत देंगे या नहीं देंगे या फिर ट्रांसफ़र करेंगे कि नहीं करेंगे, लेकिन जो आपकी उन्नीस हज़ार मतलब चौबीस हज़ार जो आपकी ऑनलाइन जमा हुई है, ये आपकी ट्रांसफ़र हो जाएगी, फैकल्टी आपकी तुरंत ट्रांसफ़र कर देगी। मतलब जो भी नया कॉलेज और नया कोर्स मिलेगा उसमें ट्रांसफ़र हो जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होगी।
तो मैंने बता ही दिया कि आपका जो सेकंड राउंड है वो वन वीक आप लोग मान के चलिए कि वन वीक तो लग ही जाएगा सेकंड राउंड स्टार्ट होने में। सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना और जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी मेरे चैनल पे मिलती रहेगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।